विनेशी निहिशुकों के बरोसी की जरूरत पर जो बोला है वह बहुत मैक्रोन है नरेंद्र मोधी आथिक काया कल्प में सूश आशन के अलग अप्रोच लिये होने सबसे पहले पिछली तारिक से कराधान के जमेले पर उन्हें जाना जाए कोई एक आपकी विश्वस्नी नीती होनी चाहिए वरना दुनिया का कोई व्यत्ती इस आसन का चलते आपके आताने है मनला आप टेक्सेशन की जो खुआ विवाद वह उसको लेकर ठोस उसी प्रकार से ये पाष्चाद असवरों से जो टेक्सेशन की बाते आ रही है दुनिया में कोई आप पर ख्रोसा नहीं हो आप जो डील करते हैं उसको स्ठीक रहना चाहिए आप रेट्रोस्प्रक्टिव स्थेट्रशन की तुनिया में आप चाहिना के साथ पर्धा कर रहे हैं आप प्वीश्वास पजा करना और में बताता हुझी विष्वास बहुत बड़ी पुंची होती है और सरकार को विष्वास तोड़ने वाले कदम कभी उठाने नहीं चाहिए उस विष्वास और यही विश्वास की खातित में मेरा जही सवाल है कि आर्थिक सुधारों को लेकर आपकी क्या अरफ्णार करने के वोट만 के कारकम पर लोग आर्थिक सुधार तो आर्थिक सुधार नहीं है आर्थिक सुधार वो होते हैं, जो आपके सारी व्यवस्ता में नए प्राण खरते हैं, एक नई सोच की शुरुवात होती है, लोगों को आने का आउसर प्रादा होता है, आर्थिक सुधारों से ये बनना चलिए है, आपने तो इतने कानूनों की जंगल बनाती जा रहे हो, का आजमी कानूनों की जंगल में फुस्ता चला जा रहा है, आवशत्ता है ये है कि हम कानूनों की जंगल को जड़ा कम करें, सिंप्लिफाय करें, और प्रोसेस के भहुत शॉटकट करें, हमारे जहां हिंदू फिलोसोर्फिमें कहते हैं कि चार धाम की आत्रा करों तो मोक्ष ह हो जाता है, लिकिन हमारी सरकारों में फाइले चारीज घाम की आत्रा पूजिं करें तब भी फाइल का मुख्ष नहीं होता है, ये ये बंद होना चाहिए, क्यों हम व्यवस्ताव को सिंक्रोनाइज गया, दूसरा टक्नोलोजी से ट्रांस्परंट सिलना दिया, अब एन्व पर इपारमेंट के नाम पर सारे प्रोजेक्ट लोगती जाएं, सिलनेचर की फाइल पड़ी है, क्यों पड़ी है, आखर के मंत्रियों को बदलना पड़ रहा है, कितनी गंगई समय से हाएं, और इसलिए हम जब जब चीतनी बड़ी मात्रा में तखनोजी अप्योग करेंग चाहे इप्रोफर्मेंट हो, इटेंडरिंग हो, हुमन इंटर्वेंशन चितना कम करेंगे, दुनिया के देशों का विश्वास पड़ेंगे, भी देशार सबढ़ेंगे, अब यह सूशाशन के आपके परामेटर में यह सारी चीज़ार आती है? यह सूशासन के भी नहीं है लेकिन ये एक विकांस की लंबी सोच का भी हिस्सा है आपने गुजरात के अंदर ओद्युकी करन का जो माहोल बनाया जुकिया उसका गुजरात के इस मौड़कू क्या अखिर भारती इस तर पर राश्टी इस तर पर अमल किया जा सकता है पहली बात यह है उस पर कितना फोकेस रहें पहली बात यह है भारत एक संगिय ठाचा है हमने राज्यों को प्रुस्वेट करना चाहिए केंदर की नितिया ऐसी हो जो सब राज्यों की उनकी च्शंता के अनुसा कारे करने का अवस्वत्ते हैं अगर मुझे मान लीजे दिली मे करेंगे मान लीजे बिहार ने लिजे एक लाजे ऑंपे बिजन कर देखराय को बिस्वा धोहीं सब्सक्राइप के सांगें यहार तो तो भीमोज्ताकर से दंवेश्वाना डिली सुर्कार एसे ही राष्टिय सुरुच्छा के मामले में भी नरेंद्र मोधी की द्रश्टी अलग है, सुरुच्छा के मसले पर वे केंद्र सरकार के मंत्रालयूं के काम काज का सवाल उठाते हैं. पहले बात है, भारत सरकार के पात जितने बिपार्टमेंट है, वो मिजरीवली ःता हुए है। viveागो में थोड़ा राज्न का कोनुशिम हैं थोड़ा कभी हुआ है। लेकिन और भारत सरकार कें डिपार्टमेंट हुटा है सादेक्ट होता है देफेंस मेनिस्टर के भीच में तनाफ हो। साड़ साल हो गए है। इंद्रा जेशी जेसे लोग राज करते थे। क्या कभी सेना में हिंदु कॉन, मुसल्मान कॉन ये गिंती करने का पाप हुआ है क्या? ये काम किया जा रहा है। आज देखें हमारी पंडुबियां डूग रही है हमारे सेना के जवान मारे क्यो? सब कहते हैं भई, फाइनसर सपोर्ट नहीं है, डिसीजन मेकिं प्रोसेस नहीं है, इसलिए हमारे समसाधनों को भी हम आधुनिक नहीं क्या पा रहा है। हमारे जवान कुछ तो इसलिए मर रहा है, मारे जा रहा है, क्यों ट्रक ऐसी है, पाड़ों पे जाना ही पाती, और बार में उनको मरने की नौबत आती है। कम से कम हमारे सेना को आधुनिक कैसे बनाएं, बेले प्यूप ऐसे रखें, उनके दिस्प्टिन का को दिशा में, और सरकार और सेनो के जाना होना चाहिए, एक constituency diferen होना, चुनिक कोर्णेट की आधौनिक होना चाहिए, और हम किसे के भिवारने के लिए सेना तो त्यार नहीं करते हैं, हम आप इससे के लिए सेना त्यार करते हैं, हमारे देश की अभिशक्ताव के लिए सेना त्यार करते हैं, चीन, पगिल्तान, उनकी जो रविये हैं, अब आने वाले दिलों में अफगानिस्तान से अमेरिका जाने वाला है, क्या हमने विजुलाइज किया है, उसके बाद हमारे सीमा पर कहा कर समझ जाने वाली है, उसके ल एक बयान देती है, पार्लमेट में डिफेंज मिनिस्टर दूसरा बयान देते हैं, और इसका मज़ा पाकिस्तान उडाता है, तो यह सृतियां बदनी चाहेगी, पर इस स्थिति के लिए आपने काया कि जो केंडर सरकार की जो मिनिस्ट्री जो वहां की जो धाचा डारा है, यह मतलब वह धाचा भी, वह मिनिस्ट्री भी नेतरतु की वज़े से ठीक हो सकता है, यूपीय सरकार के पास को पीजनी नहीं है, को तमिटमंट नहीं है, रांश्ट रक्षा इनके प्रायरोटी नहीं है, यह सब चर बड़ा संकट है, और पूरी सरकार को मैं जिम्मेवार क क्या भारत के नौजवान डिफेंस एकिमट नहीं बना सकते क्या, डिफेंस अप्साट हम नहीं बना सकते क्या, क्यों हम एक प्रोग्रेसिव, एग्रेसिव पालिसी नहीं बनाएं, क्या हमारे हंदुस्तान के उद्योकार, हमारे हंदुस्तान के नौजवान, हमारे हंदुस से हम सस्तास्त्र इंपोर्ट करते हैं हम वो ड्रीम करें कि हम दुनिया के देशों को एक्षपोर्ट करेंगे अगर यह करेंगे तो देश के नोजोड़ों को रोजगार मिलेगा फोरेन एक्सेंज का संक्रबंद हो जाएगा और भारत आतमंदिर फर बनेगा हमारी सेना के जव जवाब है, सोच है, उनका मुकाम दिल्ली में साथ रेस कोर्स का प्रधान मंत्री निवास है, इसलिए मैं ये पूछने से अपने को रोप में ही पाया, कि यदि उनका सपना स्राकार हुआ, यदि में सपत के लिए राश्ट्रपती महन पहुचे, तो ऐसा होना, वे किसकी ब बदूलत या कर्म की बदूलत, इस पर नरेंद्र मोदी का जवाब था, नोक तंद्र बै, जनता जनार्धन इश्वर का रोप होती है, जनता निड़े करेगी, जहां तक नरेंद्र मोदी का सवाल एक व्यक्ति के नाते, अब सारा देश जानता है, कि मैं कहां पैदा हुआ, कैसे पला बड़ा, और मेरा जीवन में विस्वास रहा है, और मेरा जीवन में विस्वास रहा है, मैं देश के नवजवानों को भी हमेशा कहता हूं, जीवन में कभी भी कुछ बनने के सपने नहीं देखने चाहिए, और मैंने भी कभी जीवन में कुछ भी बनने का सपना न भी मैं कह रहा हूं कि मैंने जीवन में कुछ बनने के सपने नहीं देखे हैं करने के सपने देखने चाहिए उन सपनों को पुरा करने के लिए जीवन चुठा देना चाहिए और मेरा क्या कर रहा है देश की सेवा करनी है समाज की सेवा करनी है दलीत पीडी शोशित आदिवास गरीब, वंचीत, इनके कल्यान के लिए मेरा जीवन काम आये, इस मकसद से घर छोड़ा है, इसी मकसद से परिवार छोड़ा है, भारत मेरी माँ है, सवासवातरो और देश्वासी मेरा परिवार है, उस परिवार में मैं खब चुका हूँ, और यही करने का लेकर के सपनाने कर प्रचारक बनते हुए जो एक आपकी सोच थी, वो सोच और आज जो मोजुदा सोचे, वो किस मुकाम में हैं, उसमें बतल कितनी प्राप्ति कैसे, वो सोच यहां तक कैसे पोचे? साथ ही कक्षा में एडमिशन लिता है, वो एक नीव बनती है , जो आगे जागर किूह वो बहुत बड़ा सान्ीस्स बने गडर, कन सौंइस्टिस् deliak बने गा, decision UP, जेकर KLAS भे डियन के संस्कार मिले थे डिस्प्लेन से जीने के लिए संवस्कार मिले है, कफोर परिश्व करने के लिए संवस्कार मिले है, खुच के लिए नहीं, औरों के लिए सोचने के संवस्कार मिले है, और मैं इसके लिए राश्चिय स्वाईस्वाइस संग का रने ही हूं, जिनोंने बुझे आज लोग मैं जब दोड़ा करको लोगों जब पुछते हैं, मुझी जब ठकते नहीं हो क्या, अब सुबहे शाम इतने दिलों से दोड़ रहे हो, उसका मूल कारण है, संगे के अंदर कठोर परिष्णम की मेरी ट्रेजिंग होई है, खुद के लिए कम सोचना, जिम्मेवारियों को पुरा क अब म्ाहिए यह कंवट कैसे कि ? मेरे लिए आज भी राजनीती खेतर, यह ambition नहीं है, एक mission है, हमारे लिए राजनीती सरवोपरी नहीं है, राश्ट्रनीती सरवोपरी है, हमारे लिए सथ्ता सब कुछ नहीं है, समाज भ्हक्ति सब कुछ है, यही तो हमारे समस्कार है, जो हम जहां भी बैठेंगे, जिस जिम्मिवारी के साथ बैठेंगे, जिस दाइत्व को रिभाएंगे, सवासो करोर देश वास्यों का कल्यान, भारत मा फिर से एक बार जगत गुरु का स्थान प्राप्त करें, विश्व की इस परधा में हमारी भा सवासो करोर देश वास्यों का सपना हो जाए, यह अपने गर छोड़ते हो या पारिवारी बंदनों से मुक्त होते हो, यह इरादा यह से दिस मोजिग्या है, यह जितना बी मौका मिलेगा, अगर एक गरिव कि सेवा करने का मौका मिलेगा, जिएक की कांगा, पचास की सेव करने का मिलें तो मुका में फांच करूगा, छे करोड की सेवा करने का मिलें तो छे करोड की करूगा, सवा सो करोड की सेवा करने का मुका मिलें तो सवा सो करोड की करूगा, इसके ही बिदलता जाएगा, इरादा नहीं बढ़ लेगा, रास्ता नहीं बढ़ लेगा. मतलब पुर नियती जहां लेगे आप इसमें नियती को अपना भागी को ज्यादा मानेंगे योगदान इस मुकाब पे या करून वाधी होने के का ज्यादा मानेंगे मैं मानता हूँ कि देश के लिए जो तीम चीजों के सबसे बड़ी आवद सकता है वो नेता, नीती और नियत बागी अगर ये ठीक हुआ तो नियती भी अच्छा सोती है